हेलो दोस्तों, कैसे हो? तो दोस्तों आज की इस नई वीडियो में आप सबका स्वागत करता हूँ। दोस्तों आज के वीडियो में लोग बात करने वाले ipl 2021 के नेक्स्ट मैच के बारे में, जो कि होने वाला है मुंबई इंडियंस वर्सेस सनराइजर्स हैदराबाद, इन दोनों टीम्स के बीच में। दोस्तों ये मैच आज शाम को साढ़े सात बजे स्टार्ट होगा। वेन्यू होने वाला है अरुण जेटली स्टेडियम दिल्ली। दोनों दोनों टीम्स में एक्सपेक्टेड चेंजेस होने वाले हैं, तो उसके बारे में हम लोग बात करेंगे। SRH के लिए ये मैच बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्या आपको डेविड वार्नर इस मैच में खेलते हुए दिखेंगे, ये भी हम लोग देखेंगे। और आगे बढ़ने से पहले दोस्तों आपको ज्वाइन हो जाना है हमारे Telegram Channel से, because जो भी फाइनल अपडेट्स बनेंगे Telegram Channel पे मैं आपको अपडेट करता रहूँगा। Telegram Channel की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या फिर फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगी, जहाँ से आप लोग Telegram Channel से ज्वाइन हो सकते हो। तो चलो गाइस बात करेंगे पिच रिपोर्ट के बारे में। तो यहाँ पे हो चुके हैं चार मैचेस टोटल, ठीक है। चार मैचेस स्टार्टिंग के दो मैचेस में 171, 172 रन दोनों मैचेस में चेस हो गया था। फिर थर्ड मैच हुआ C S K versus M I, C S K ने 218 बना दिए, फिर एम आई ने चेस कर लिया 219 बना दिए। फिर राजस्थान रॉयल्स ने 220 बनाए थे, SRH 165 बना पाई थी। बट यहाँ पे चारों मैचेस में बैटिंग विकेट थी और ग्राउंड बहुत छोटा है, तो यहाँ पे बड़े सिक्सेस लगाना बहुत आसान होता है, बहुत ज़्यादा आसान। स्पिनर्स को विकेट मिल सकती है बट रेयर केस में जहाँ पे बैट्समैन गलती करे वहाँ पे ही विकेट्स मिलेगी। बाकी यहाँ पे पेसर्स को मोस्टली फेवर कर सकते हो, डेथ ओवर बॉलर्स को फेवर कर सकते हो और मोस्टली बैट्समैन को ही फेवर करके चलोगे, क्योंकि यहाँ पे बैट्समैन ने बहुत ज़्यादा इंजॉय किया हुआ है, ठीक है। तो चलो गाइस बढ़ते हैं आगे, मुंबई इंडियंस की बात करें। सात में से इन्होंने चार जीते हैं मैचेस, तीन लोग मैचेस ये हारे, पॉइंट्स टेबल पे नंबर चार पे चल रही है। कुछ इस तरीके से इनकी प्लेइंग इलेवन रही थी। पिछले मैच में धवल कुलकर्णी को खिलाया था, जेम्स निशम को इन्होंने खिलाया था, but I think Dhawal Kulkarni इस मैच में ड्रॉप हो जाने चाहिए, जेम्स निशम भी इस मैच में ड्रॉप होने चाहिए। ईशान किशन को खिलाया जा सकता है नंबर चार पे, because Ishan Kishan थोड़ा सा बेटर खेल लेते राशिद खान को, बट देखेंगे क्योंकि कुणाल पांडे नंबर चार पे बैटिंग अच्छी करी है, तो देखते हैं अभी मुंबई क्या करे, क्योंकि मुंबई इस साल थोड़े से चेंजेस कर रही है, अनएक्सपेक्टेड चेंजेस, तो हो सकता है आपको इस मैच में भी कुछ ऐसा ही कुछ देखने को मिल जाए। अब तक हुआ क्या है, रोहित शर्मा का फॉर्म पूरे ipl में अच्छा लगा है, सिर्फ एक इनिंग ऐसी थी जहां पे ये उतने कंफर्टेबल नहीं लगे, बाकी हर मैच में कंफर्टेबल लगे, ठीक है। पिछले मैच में बहुत अच्छी बैटिंग रही थी, 35 बनाए थे 24 गेंदों में, ये SRH के सामने 32 बनाए थे 25 गेंदों में चेन्नई में, तो अच्छी बैटिंग करी है। क्विंटन डिकॉक 40 जो ये बनाए थे 39 गेंदों में, ये चेन्नई में बनाए थे SRH के सामने। और पिछले दोनों मैचेस दिल्ली में इनके अच्छे रहे, अच्छी बैटिंग इन्होंने करी है और अच्छे फॉर्म में लग रहे हैं। सूर्यकुमार यादव ये दो दस रन बनाए थे, ये SRH के सामने बनाए थे, एक सिक्स लगाया था, अगले गेंद पे विजय शंकर के सामने आउट हुए थे। बट देखो इनके ज़्यादा रन बने नहीं है, फॉर्म इनका बहुत अच्छा चल रहा है, अच्छे टच में है, बट रन ज़्यादा बने नहीं है, यही एक प्रॉब्लम है। बट मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं इस मैच में आपको रन बनाते हुए दिख सकते अगर राशिद खान को अच्छा खेल लेते हैं। कुणाल पांड्या जब से नंबर चार पे आए हैं, बैटिंग इनकी बहुत अच्छी रही, दोनों मैचेस में थर्टी प्लस रन बनाए और अच्छे लगे हैं कॉन्फिडेंस के साथ है, बट बॉलिंग में इन्होंने स्ट्रगल किया है। हाँ, इस मैच में इनकी बॉलिंग इंपॉर्टेंट बन सकती है because ये SRH के मैक्सिमम राइट हैंडेड बैट्समैन है, उनके सामने कुणाल पांड्या अच्छा कर सकते हैं।
हार्दिक पांड्या की बात करें तो स्टार्टिंग के पाँच मैचेस टोटली ऑफ थे, सिक्स मैच में बैटिंग नहीं थी, सेवन्थ मैच में सिक्सटीन रन में सात गेंदों में दो सिक्सेस लगाए थे, तो कहीं ना कहीं यहाँ पे टच में लगे थे। हो सकता है आपको फिर से एक अच्छी पारी खेलते हुए दिखे और बड़ी पारी खेलते हुए दिखे, ठीक है। पोलार्ड क्या बैटिंग करी, एटी सेवन थर्टी फोर गेंदों में क्या ज़बरदस्त बैटिंग थी और one of the best IPL inning मेरे हिसाब से मैं कहूँगा, बहुत अच्छी पारी। ये जो 35 बनाए थे ना, ये SRH के सामने ही बनाए थे, तो SRH के अगेंस्ट अच्छा करते हैं हमेशा, देख के चलोगे। राहुल चहर, ट्रेंट बोल्ट, जसप्रीत बुमराह बेंच पे लीन दिखेंगे जो फर्स्ट मैच के बाद खेले नहीं। ईशान किशन पिछले दो तीन मैच में इनको ड्रॉप किया गया है पिछले दो मैचेस में, ठीक है। हो सकता है आपको फिर से खेलते हुए दिखे। जयंत यादव एक, एक दो ही मैचेस खेले थे और बैटिंग ये भी कर लेते, बट यहाँ पे चांस नहीं मिलेगा। बॉलिंग की बात करते हैं, ट्रेंट बोल्ट की बात करें तो इन्होंने अब तक निकाले हैं लगभग आठ विकेट्स, ठीक है, आठ विकेट सात मैच में। ये जो तीन विकेट्स निकाले थे ये SRH के सामने ही निकाले थे और यहाँ पे ना कहीं ना कहीं मुश्किलें हो रही because यहाँ पे पिचेस थोड़ी सी अच्छी बैटिंग के लिए, थोड़ी सी नहीं बहुत ही अच्छी बैटिंग के लिए, और ग्राउंड भी छोटा है। बुमराह की बात करें तो पिछले मैच में 56 रन दिए थे, आई थिंक इनका सबसे वर्स्ट स्पेल रहा था ipl में जिसमें सबसे ज़्यादा रन दिए हो, बट क्वालिटी आपको पता ही है। और विकेट्स की बात करें तो बुमराह ने SRH के सामने एक विकेट निकाला था 14 रन देके, तो अब तक गेंदबाजी वैसे रही है अच्छी, बट ज़्यादा विकेट्स अब तक इनको मिली नहीं है। कुणाल पांड्या पिछले तीनों मैचेस में एक भी विकेट नहीं इनको बॉलिंग के साथ, तो ये थोड़ा सा स्ट्रगल किया है और दिल्ली में स्ट्रगल करेंगे भी क्योंकि यहाँ पे स्पिनर्स के लिए उतना ज़्यादा हेल्प नहीं मिल रहा है और इस मैच में ठीक कर सकते हैं because right handed batsman सामने है। राहुल चहर, इन्होंने बहुत अच्छी गेंदबाजी करी, फर्स्ट मैच में कोई विकेट नहीं था, उसके बाद पिछले मैच में कोई विकेट नहीं था, बाकी पांच मैचेस में उन्होंने विकेट्स निकाली, अच्छी खासी विकेट्स निकाली, ग्यारह विकेट्स अब तक निकाल चुके हैं। कायरन पोलार्ड पिछले मैच में दो विकेट का बहुत इंपॉर्टेंट इन्होंने स्पेल डाला था और इसी वजह से मैच कहीं ना कहीं घूम गया था, पर बैटिंग तो इन्होंने अच्छी करी ही थी। देखो एक दो ओवर तो फिर से आपको गेंदबाजी करेंगे और लास्ट टाइम भी इन्होंने दो ओवर गेंदबाजी करी थी SRH के सामने। धवल कुलकर्णी का फर्स्ट मैच था, 48 रन दिए थे, हो सकता है इस मैच में ड्रॉप हो जाए, देख के चलोगे। बेंच पे एडम मिलने एक ही मैच खेलते, मार्को यानसन स्टार्टिंग के दो मैचेस खेले थे, जयंत यादव ने तीन मैचेस खेले थे, नेथन कुल्टरनाइल ने सिर्फ एक ही मैच खेला था। हो सकता है आपको कुल्टरनाइल फिर से खेलते हुए दिखे इस मैच में। दोस्तों अब बात करते हैं SRH की, तो सात मैचेस में से इन्होंने भी सिर्फ छः ही मैचेस जीते, सॉरी एक ही मैच जीता है, छः मैचेस ये लोग हार चुके हैं, तो बहुत बुरी सिचुएशन में है। फर्स्ट टाइम पूरे ipl के इनके करियर में इतनी बुरी सिचुएशन में ये टीम आई होगी और पॉइंट्स टेबल पे लास्ट में चल रही है। पिछले मैच में कुछ बोल्ड डिसीजन उन्होंने लिए, डेविड वार्नर को ड्रॉप करने का one of the best या फिर sorry sorry one of the big I think इनका डिसीजन रहा था। बहुत ज़्यादा उस पर कमेंट्स आ, आते हुए दिखे बाहर से, but I think David Warner इस मैच में भी नहीं खेलेंगे। लगभग यही टीम होगी, सिर्फ मेरे हिसाब से नबी के जगह पे आपको जेसन होल्डर खेलते हुए दिख सकते हैं, एक पेसर को ऐड किया जा सकता है। नबी को बॉलिंग दी बट एक ही ओवर दी, बट वो भी सिक्सटीन सेवनटीन ओवर में दी थी, कहीं ना कहीं गलती हो गई थी।
बट मुझे लगता है कि जेसन होल्डर आ सकते हैं इस मैच में। नबी भी वैसा ठीक करेंगे because left handed batsman है मुंबई के स्क्वाड में, तो नबी भी वैसा ठीक कर सकते हैं। बैटिंग के साथ अच्छी बैटिंग करी थी। बेस्टो की बात करें तो इनका फॉर्म अच्छा रहा है, थर्टी बनाए थे पिछले मैच में थर्टी वन गेंदों में, मुंबई के सामने फोर्टी थ्री बनाए थे ट्वेंटी टू गेंदों में, तो इनका फॉर्म अच्छा रहा है। सिक्सटी थ्री, फिफ्टी फाइव रन, तो अच्छी बैटिंग करिए। मनीष पांडे, इनका फॉर्म भी अच्छा रहा है, sixty one, thirty eight, sixty one, thirty one, ये जो दो रन पे आउट हुए ना ये मुंबई के सामने आउट हुए थे। केन विलियमसन, इनका फॉर्म भी वैसे अच्छा है, sixteen, sixty six, twenty six, twenty run, ठीक है। और कैप्टन भी अब टीम के। केदार जाधव ठीक है, कैमियोस खेल सकते बट ज़्यादा मैं रिकमेंड नहीं करूंगा स्मॉल लीग के लिए, ग्रैंड लीग में ट्राई करोगे। Same with Vijay Shankar, small league में रिकमेंड नहीं करूंगा, बट पिछली बार मुंबई के सामने उन्होंने दो विकेट्स निकाले थे। नबी की बात कर लेते दोस्तों, ये जो ट्वेंटी एट भी ना ये मुंबई के सामने इनके आए थे जो हाईएस्ट स्कोर था। नबी खेले थे पिछले मैच में, फर्स्ट मैच में खेले थे, उसके बाद ड्रॉप हुए थे, फिर लास्ट मैच में खेले थे, सत्रह बनाए थे पाँच गेंदों में, दो सिक्सेस लगाए थे, ठीक है। तो अच्छी बैटिंग कर रहे थे, ऑब्वियसली बड़े शॉट के चक्कर में आउट हुए, बट अगर खेलते भी है तो अच्छे पिक रहेंगे, इनको ट्राई कर सकते हो। समझ बड़े शॉट लगा लेते हैं, राशिद खान लगा लेते बट अब तक नहीं लगाए हैं। बेंच पे रिद्धिमान साहा पे स्टार्टिंग के दो मैचेस में फ्लॉप रहे थे, होल्डर सिर्फ एक ही मैच खेले थे, उसके बाद इनको ड्रॉप किया था। विराट सिंह फ्लॉप रहे थे, अभिषेक शर्मा फ्लॉप रहे, डेविड वार्नर ऑब्वियसली रन इन्होंने बनाए हैं बट स्ट्राइक रेट इनका कहीं ना कहीं कम था, इसी वजह से इनको ड्रॉप किया गया है। जगदीशन सुचित जब फोर्टीन रन बनाए थे जब एक मैच इन्होंने खेला था। अब बात करते हैं बॉलिंग की, तो बुमराह सॉरी भुवनेश्वर कुमार उतना अच्छा इनका ipl अब तक रहा नहीं है। पांच मैचेस खेले, दो मैचेस में इंजर्ड थे, विकेट्स इनको अब तक अब तक सिर्फ तीन विकेट्स मिली है। खलील अहमद की बात करें तो इन्होंने भी अब तक खेले हैं पाँच मैचेस, विकेट्स इनको सिर्फ चार मिली है, पिछले तीन मैच में इनको एक भी विकेट नहीं मिला है। संदीप शर्मा तीन मैच में सिर्फ एक विकेट इनको। राशिद खान की अगर बात करें, इनके हाईएस्ट विकेट टेकर अब तक रहे हैं और यही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। छः और चार दस विकेट्स अब तक निकाल चुके हैं अपने सात मैचेस में, गेंदबाजी अच्छी कर लेते हैं। ये जो जहाँ पे जीरो विकेट इनको मिले ना, ये मुंबई के सामने मैच था जहाँ पे इनको एक भी विकेट नहीं मिली थी। विजय शंकर दो विकेट्स निकाले थे मुंबई के सामने इन्होंने, और पिछले मैच में भी इनको एक विकेट मिला था। पार्ट टाइम बॉलर, दो तीन और गेंदबाजी शायद करे। नबी की बात करें, फर्स्ट मैच में दो विकेट्स थे, उसके बाद ड्रॉप किए थे अगले पाँच मैचेस में, सॉरी पाँच मैचेस में, जी हाँ। और पिछले मैच में खेले थे तो एक ओवर में ट्वेंटी वन रन दिए थे, बट गेंदबाजी भी गलत टाइम पे दी थी, इसी वजह से। बाकी लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन है मुंबई के स्क्वाड में, तो फिर से नबी आपको शायद खेलते हुए दिखे। अगर नबी नहीं खेलते हैं तो आपको जेसन होल्डर खेलते हुए दिख सकते हैं, जो एक मैच खेले थे इन्होंने तीन विकेट्स निकाली थी। Natarajan is not available, Shahbaz Nadeem को भी मुझे नहीं लगता ये टीम खिलाएगी। बाकी मुजीब शायद गलती से खेलते हुए दिखे, दो विकेट्स इन्होंने निकाले हैं, बट I don't think इनको खिलाया जाएगा। बाकी तो मुझे नहीं लगता इनमें से कोई खेलता आपको दिखने वाला है। So guys, head to head stats की अगर बात कर ले तो दोनों टीम्स के बीच में हो गए सेवनटीन मैचेस, ठीक है, सत्रह मैचेस कर लेते हैं। अभी सेवनटीन मैचेस दोनों टीम्स के बीच में हो चुके हैं। मुंबई ने नाइन मैचेस जीते, SRH ने आठ मैचेस जीते। पिछला वाला मैच मुंबई जीती थी इसी ipl में। हेड टू हेड के स्टैट्स में SRH की ओर से सबसे ज़्यादा रन डेविड वार्नर ने बनाए फाइव ट्वेंटी फोर रन, जो मेरी सबसे इस मैच में खेलेंगे नहीं। Manish Pandey one forty six run, Wriddhiman Saha one zero five run. Most wickets की बात करें, भुवनेश्वर कुमार को सबसे ज़्यादा सिक्सटीन विकेट से, सिद्धार्थ कौल को बारह विकेट से, संदीप शर्मा नाइन विकेट से, राशिद खान को आठ विकेट से और मोहम्मद नबी को चार विकेट्स मिली है मुंबई के सामने।
मुंबई की ओर से पोलार्ड ने सबसे ज़्यादा रन 418 रन बनाए हुए। डिफरेंस देखो, सेकंड नंबर पे रोहित शर्मा जिन्होंने 259 है, पोलार्ड के 418 है। डिकॉक 220, कुणाल पांड्या 180, सूर्यकुमार यादव 165, ईशान किशन 102 और हार्दिक पांड्या ने 96 रन बनाए हैं SRH के सामने। मोस्ट विकेट बुमराह को 13 विकेट से, हार्दिक पांड्या को 5 है, बोल्ट को 5 है और राहुल चहर को 5 विकेट से, जिसमें राहुल चहर को पिछले मैच में टू, टू विकेट्स थी, ट्रेंट बोल्ट को पिछले मैच में 3 विकेट्स थी। जो पिछला मैच हुआ था चेन्नई में दोनों टीम्स के बीच में, मुंबई वर्सेस SRH, मुंबई ने 150 बनाए थे 5 विकेट के नुकसान पे, SRH 137 पे ऑल आउट हो गई थी। उस मैच में डिकॉक ने 40 बनाए थे 39 गेंदों में, रोहित शर्मा 32 25 गेंदों में, सूर्यकुमार यादव 10 पे आउट हुए थे, ईशान किशन ने 12 ही बनाए थे, पोलार्ड ने 35 की एक अच्छी पारी खेली थी, लास्ट दो बॉल पे दो सिक्सेस लगाए थे भुवनेश्वर कुमार को। हार्दिक पांड्या ने 7 बनाए थे, ट्रेंट बोल्ट को 3 विकेट्स थी, बुमराह को 1 विकेट था, कुणाल पांड्या को 1 विकेट था और राहुल चहर को भी 3 विकेट्स थी। I think 3 wicket है फिर 2 विकेट, सॉरी सॉरी 3 विकेट्स थी, ठीक है। डेविड वार्नर 36 रन 34 बॉल में बनाए थे, 43 जॉनी बेयरस्टो ने बनाए थे 22 बॉल्स में। मनीष पांडे को 2 रन पे आउट किया था राहुल चहर ने, विजय शंकर ने 28 बनाए थे, 2 विकेट्स भी उस मैच में निकाली थी, जिसमें I think एक विकेट ईशान सॉरी सूर्यकुमार यादव की थी, एक विकेट रोहित शर्मा की थी। भुवनेश्वर कुमार 0 विकेट्स, खलील अहमद 1 विकेट, मुस्तफिजुर सॉरी सॉरी मुजीबुर रहमान को 2 विकेट्स मिली थी उस मैच में और राशिद खान को एक भी विकेट उस मैच में नहीं मिला था। तो ये पिछले मैच का सिनेरियो आपके सामने है, स्कोर कार्ड आपके सामने, बिल्कुल आप लोग रीड फिर से कर सकते हो। अब दोस्तों बात कर लेते हैं प्लेयर बैटर्स के बारे में। तो दोनों टीम्स की अगर बात करें तो पहले बात करेंगे मुंबई के बैट्समैन वर्सेस SRH के बॉलर्स। तो रोहित शर्मा को संदीप शर्मा 4 बार आउट कर चुके हैं। अभी पिछले दोनों मैचेस में संदीप शर्मा खेले थे तो इस मैच में भी आपको खेलते हुए दिख सकते हैं। भुवनेश्वर कुमार ने एक बार आउट किया है, राशिद खान ने एक बार आउट किया, खलील अहमद ने भी एक बार आउट किया है, सिद्धार्थ कौल भी एक बार आउट कर चुके हैं, नबी भी एक बार आउट कर चुके हैं, होल्डर भी एक बार आउट कर चुके हैं। तो सारे बॉलर्स ने रोहित शर्मा को एक एक बार मिनिमम आउट किया हुआ है। नबी और होल्डर दोनों में से कोई एक खेलेगा, सिद्धार्थ कौल के खेलने के चांसेस कम है, ठीक है, ये थोड़ा देख के चलोगे। डिकॉक संदीप शर्मा ने एक बार आउट किया है, भुवनेश्वर कुमार भी एक बार आउट कर चुके हैं, राशिद खान ने भी एक बार आउट किया है, खलील अहमद ने भी एक बार आउट किया है, सिद्धार्थ कौल भी एक बार आउट कर चुके हैं। बाकी नबी और होल्डर ने अब तक आउट नहीं किया, दोनों में से आपको कोई एक खेलता हुआ दिखेगा। सूर्य कुमार यादव संदीप शर्मा ने 3 बार आउट किया है, भुवनेश्वर कुमार ने एक बार आउट किया, खलील अहमद एक बार आउट कर चुके, सिद्धार्थ कौल ने भी 18 गेंदों में 30 रन देखे, एक बार आउट किया हुआ है। बाकी नबी, होल्डर और राशिद खान ने अब तक सूर्य कुमार यादव को आउट नहीं किया है। ईशान किशन संदीप शर्मा 2 बार आउट कर चुके हैं, ठीक है, सिद्धार्थ कौल भी एक बार आउट कर चुके हैं, नबी ने भी ईशान किशन को एक बार आउट किया है, बाकी किसी बॉलर्स ने ईशान किशन को आउट नहीं किया है, ठीक है, स्पेशली राशिद खान भी 45 बॉल में 53 रन दिए, तो राशिद खान को ईशान किशन ठीक ठाक खेल लेते हैं। हार्दिक पांड्या को 2 बार किया है राशिद खान ने आउट, 33 गेंदों में 18 रन देके, तो ये बैटल इंटरेस्टिंग है। सिद्धार्थ कौल ने भी 15 गेंदों में सिर्फ 7 रन देके 2 बार आउट किया है। संदीप शर्मा एक बार, भुवनेश्वर कुमार ने एक बार आउट किया, खलील अहमद ने पिछले मैच में पहले ही गेंद पे आउट कर दिया था, नबी ने अब तक आउट नहीं किया है।
पोलार्ड की बात करें तो भुवनेश्वर कुमार ने जरूर चार बार आउट किया है, पर 59 गेंदों में 96 रन भी दिए हैं। होल्डर दो बार आउट कर चुके हैं, 22 बॉल में 52 रन देके। संदीप शर्मा ने एक बार आउट किया है। राशिद खान 79 बॉल में सिर्फ 68 रन दिए, बट विकेट सिर्फ एक ही बार दिए पोलार्ड ने। तो पोलार्ड ना राशिद खान को संभल के खेलते सिंगल डबल करके। खलील अहमद एक बार आउट कर चुके हैं, सिद्धार्थ कौल एक बार आउट कर चुके हैं, नबी ने अब तक आउट नहीं किया है। कुणाल पांडे की बात कर लेते हैं, भुवनेश्वर कुमार ने एक बार आउट किया है, सिद्धार्थ कौल ने भी एक बार आउट किया है, राशिद खान भी एक बार आउट कर चुके कुणाल पांड्या को। खलील अहमद ने अब तक आउट नहीं किया, संदीप शर्मा ने अब तक आउट नहीं किया है। कुणाल पांड्या नंबर चार पे बैटिंग करते हुए दिख सकते हैं। अब बात करेंगे SRH के बैट्समैन वर्सेस मुंबई के बॉलर्स। तो बोल्ट ने जॉनी बेयरस्टो को दो बार आउट किया है, राहुल चहर ने भी दो बार आउट किया जॉनी बेयरस्टो को, बुमराह ने अब तक आउट नहीं, कुणाल पांड्या ने पिछले मैच में ही आउट किया था जॉनी बेयरस्टो को। मनीष पांडे की बात करें तो बोल्ट एक बार आउट कर चुके हैं, कुल्टर नाइल भी एक बार आउट कर चुके हैं, पिछले मैच में राहुल चहर ने आउट किया था। कुणाल पांड्या और जसप्रीत बुमराह ने आउट नहीं किया। जसप्रीत बुमराह के अगेंस्ट 25 बॉल में 52 रन बनाए मनीष पांडे ने। केन विलियमसन की बात कर लेते हैं, कुणाल पांड्या ने दो बार आउट किया है, कुल्टर नाइल, बुमराह इन दोनों ने भी एक एक बार आउट किया है और ट्रेंट बोल्ट ने भी एक बार एक बार केन विलियमसन को आउट किया हुआ है। विजय शंकर की बात करें, जसप्रीत बुमराह एक बार आउट कर चुके हैं, पिछले मैच में ही आउट किया था। बोल्ट भी एक बार आउट कर चुके हैं, कुणाल पांड्या एक बार आउट कर चुके हैं, कुल्टर नाइल ने सिर्फ एक गेंद डाली जहाँ पे इन्होंने आउट कर दिया था। राहुल चहर ने अब तक आउट नहीं किया है। डेविड वार्नर के डेविड वार्नर के भी मैंने आपको स्टैट्स प्रोवाइड कर दिए है, अगर खेलेंगे तो फिर आपके काम में आ जाएंगे, अगर नहीं खेलते तो फिर छोड़ देना। बुमराह दो बार आउट कर चुके डेविड वार्नर को, 50 बॉल में 56 रन देंगे, बट ipl में एक बार भी आउट नहीं किया, दोनों बार इंटरनेशनल लेवल पे ही आउट किया है। बोल्ट एक बार आउट कर चुके हैं, कुल्टर नाइल ने एक बार आउट किया, बाकी किसी बॉलर ने आउट नहीं किया, स्पेशली स्पिनर्स। तो मैं हर बार आपको SRH का जब मैच होता है मैं हर बार डेविड वार्नर का बोलता हूँ कि लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स और लेग स्पिनर के सामने डेविड वार्नर बहुत अच्छा खेलते हैं, बहुत अच्छा। तो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स को विकेट नहीं है या फिर लेग स्पिनर को भी विकेट नहीं है और दोनों के अगेंस्ट रन भी अच्छे खासे बनाए। ये डेविड वार्नर की क्वालिटी है और हर मैच में आप लोग ये चीज़ ऑब्जर्व करोगे, लेग स्पिनर के सामने डेविड वार्नर ज़्यादा फंसते नहीं है। हाँ, अगर ऑफ स्पिनर होगा तो कहीं ना कहीं फंसेंगे, लेग स्पिनर के सामने बिल्कुल नहीं फंसते। तो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है डेविड वार्नर का, खेलेंगे तो एक अच्छी पारी आपको इस मैच में खेलते हुए दिख सकते हैं। तो दोस्तों पहले बता दूं कि क्रेडिट्स के बहुत ज़्यादा इश्यूज है, आपको कोई ना कोई बड़ा प्लेयर तो ड्रॉप करना ही पड़ेगा इस मैच में, तब जाके आपकी टीम बन पाएगी। Wicket keeper section, Jonny Bairstow, Quinton de Kock बहुत are wicket keeper batsman, बहुत are opener और बहुत are very important players, दोनों को रखना ही पड़ेगा, दोनों का फॉर्म अच्छा है। ईशान किशन, अगर दोस्त ये आ जाएंगे टीम में तो नंबर चार के लिए बहुत ज़बरदस्त डिफरेंशियल प्लेयर का काम करेंगे, देख के चलोगे। बाकी I don't think नीचे से कोई खेलेगा। चलते बैटिंग सेक्शन में, Rohit, Manish Pandey, Kane Williamson, all three are important. Surya Kumar Yadav is also very important, but ना पिछले कुछ मैचेस में रन बने नहीं है तो पब्लिक ने भी इनको ड्रॉप भी किया है कुछ पब्लिक ने because of credits manage करने के लिए। मैं भी लेके चलने वाला हूँ because Surya Kumar Yadav जिस क्वालिटी के, इनको ड्रॉप करना ज़्यादा रिस्क बनेगा और कहीं ना कहीं उम्मीद होगी कि इस मैच में आपको एक अच्छी पारी खेलते हुए दिखे तो मैं इनको लेके चलूँगा। Hardik Pandya again differential player का काम करेंगे। देखो जिस तरीके से इनको पिछले मैच में दो सिक्सेस लगाई थी, इनकी फॉर्म रिटर्न आ चुकी है।
और अगर एक बार इस बंदे की फॉर्म रिटर्न आ जाए तो ये बंदा रन बनाएगा। देखो फॉर्म वैसे आउट ऑफ फॉर्म तो मुझे वैसे लगे नहीं थे, बिकॉज चेन्नई में बैटिंग करना मुश्किल बन रहा था, इसी वजह से जैसे दिल्ली में आए इन्होंने रन बना दिए। और अगर ज़्यादा बैटिंग मिलती है तो फिर से आपको बड़ा स्कोर करता हुआ दिख सकता है, बट सामने राशिद खान होंगे, बस वही मुझे एक डर है। बाकी तो स्मॉल लीग में रिकमेंड नहीं करूँगा, ग्रैंड लीग में ट्राई करोगे। बाकी केदार जाधव को भी ग्रैंड लीग में ही एक दो टीम्स में रोटेट करना, बाकी ज़्यादा ट्राई मत करना। अब्दुल समद को भी एक दो टीम्स में ग्रैंड लीग में रोटेट करोगे। बाकी आई डोंट थिंक नीचे से कोई खेलेगा। जेसन रॉय को मुझे नहीं लगता टीम खिलाएगी, ठीक है। अगर जेसन रॉय को ही खिलाना है तो फिर डेविड वार्नर में कुछ प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो डेविड वार्नर के भी चांसेस कम है। ऑलराउंडर सेक्शन, अभी यहाँ पे ना पोलार्ड के साथ सारी पब्लिक आएगी, 78% पब्लिक ने लेके रखा हुआ है और कोई गलत नहीं है, लेके चल सकते हो। 5 नंबर पे इनको बैटिंग भी मिल रही है, प्लस गेंदबाजी भी करी थी पिछले मैच में, और लास्ट टाइम SRH के सामने इन्होंने गेंदबाजी भी करी थी, फिर से गेंदबाजी कर सकते, विकेट्स भी निकाल सकते। पहली चॉइस तो मैं कुणाल पांड्या को यहाँ से ले लूँगा। नंबर 4 पे आ रहा है तो मैं 100% मेरी टीम में रखूँगा। अगर ईशान किशन खेलते तो मैं कुणाल पांड्या को ड्रॉप करके फिर ईशान किशन को ले सकता हूँ। अभी के लिए कुणाल पांड्या लेते हैं, ठीक है। पोलार्ड को भी ले सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बैटिंग इनको मिलेगी, फर्स्ट इनिंग हो या फिर सेकंड इनिंग हो, मोस्टली इनको बैटिंग मिल जाती है। हाँ, अगर फर्स्ट इनिंग में SRH की बैटिंग हो, SRH अगर बड़ा स्कोर ना लगा पाए तो उस सिचुएशन में फिर पोलार्ड को बैटिंग नहीं मिलेगी, ये भी थोड़ा देख के चलोगे, ठीक है। विजय शंकर को ट्राई कर सकते हो ग्रैंड लीग में, स्पेशली लास्ट टाइम मुंबई के सामने इनका परफॉर्मेंस अच्छा रहा था, 28 रन थे प्लस 2 विकेट्स थी, बट मैं ज़्यादा रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ स्मॉल लीग के लिए, ग्रैंड लीग में ट्राइबल है। नबी खेलेंगे तो मेरी टीम में जरूर रहेंगे, ठीक है। लास्ट मैच में खेले थे, इस मैच में थोड़ा डर लग रहा है, इनको ड्रॉप टीम कर सकती है। नबी या फिर होल्डर, दोनों में से कोई एक खेलेगा, जो भी खेलेगा मेरी टीम में 100% मैं लेने वाला हूँ। अभी के लिए मैं दोनों को नहीं लूँगा, प्लेइंग इलेवन आने के बाद हम लोग वो चेंज कर लेंगे। निशम खेलते हुए तो मैं स्मॉल लीग के लिए रिकमेंड नहीं करूँगा, जरूर आप लोग ग्रैंड लीग में ट्राई करोगे, but not for small league. बाकी नीचे से कोई खेलेगा नहीं। चलते बॉलिंग सेक्शन में, राशिद खान इंपॉर्टेंट है जरूर, बट ना यार क्रेडिट की प्रॉब्लम है और मेरे पास क्रेडिट्स बचे नहीं है। अगर मैं राशिद खान को ले लूँगा तो फिर मैं टीम एडजस्ट नहीं कर पाऊँगा। The reason I am dropping Rashid Khan here, ठीक है। I am going with Trent Boult, I am going with Rahul Chahar actually, and then I am going with Jasprit Bumrah, ठीक है। मैं तीनों मेन मुंबई के बॉलर्स को लेके चलने वाला हूँ। अभी 8 क्रेडिट्स में या तो खलील अहमद है या फिर सिद्धार्थ कोहली जो पिछले मैच में खेले नहीं थे, तो मैं यहाँ पे खलील अहमद को ही ले लूँगा। अभी मुझे खलील अहमद को लेना नहीं है, बट ना मेरे पास क्रेडिट्स है नहीं। और अगर नीचे देखोगे तो भुवनेश्वर कुमार है, इन्होंने भी उतना अच्छा किया नहीं, तो भुवनेश्वर कुमार को भी ज़्यादा पब्लिक लाएगी नहीं। बाकी नीचे से तो कोई पब्लिक मतलब कोई खेलता भी है तो पब्लिक लाए लाने नहीं वाली, बस तो खलील अहमद है या फिर राशिद खान है। राशिद खान का ऑब्वियसली क्रेडिट का प्रॉब्लम है तो नहीं ले पाऊंगा, तो मैं खलील अहमद के साथ जाऊँगा, ठीक है। या फिर बुमराह का भी सिलेक्शन का, मैं बुमराह को भी कम पब्लिक लाएगी, तो चाहो तो बुमराह को ड्रॉप करके आप लोग क्या कर सकते हो, यहाँ पे पोलार्ड को ले सकते हो। तो ये चेंज भी आप लोग बिल्कुल कर सकते हो। मैं अभी के लिए बुमराह के साथ ही जाऊँगा और कुछ इस तरीके से दोस्तों मेरी टीम बनेगी। राशिद लेना है ऑब्वियसली सूर्या को या ड्रॉप करो, राशिद को ले लो, सिंपल सी चॉइस ये अगर आप लोग करते हो तो भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं, आप लोग ये बिल्कुल चेंज अपनी टीम में करके चल सकते हो। सूर्या अगर फिर से फ्लॉप जाता है, राशिद खान अगर फिर से एक विकेट भी ले लेता है तो राशिद खान बेटर पॉइंट्स देगा कंपेयर टू सूर्य कुमार यादव। बाकी ये आपकी चॉइस बनेगी। पोलार्ड को लेंगे हम लोग according to playing eleven, according to toss, तो अभी के लिए बुमराह को लेंगे। बाकी अगर पोलार्ड को अभी से लेना चाहते हो तो ले लेना, बाकी मैं चेंज करूँगा टॉस होने के बाद।
अब बात करते हैं कैप्टन वाइस कैप्टनसी की। तो मेरी कैप्टनसी जा रही है यहाँ पे जॉनी बेयरस्टो को। मैं सोच किस में रहा, Jonny Bairstow, Quinton de Kock, Rohit Sharma, Kane Williamson, ये चार पिक्स में सोच के चल रहा था। Manish Pandey is not bad option, याद रखना, ओपन किया था पिछले मैच में, अगर फिर से ओपन करेगा तो ये भी बहुत अच्छा ऑप्शन बनेगा। तो चार पांच ऑप्शन से अभी के लिए कैप्टनसी मेरे रोहित शर्मा को ही जाएगी। वाइस कैप्टनसी मेरी इस मैच में जाने वाली क्विंटन डिकॉक को लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन के साथ मैं कंटिन्यू करूँगा, बिकॉज राशिद खान ही एक ऐसा वेपन है SRH के पास जो मुंबई के बैट्समैन को परेशान करेगा, फिर विकेट निकाल सकता है। और left handed batsman leg spinner के सामने अच्छा कर लेता है, तो मैं क्विंटन डिकॉक को प्रेफर करूंगा, सेफर चॉइस होगी। मुझे डर लग रहा है कि रोहित शर्मा को राशिद खान आउट कर ना दे, पर ठीक है, इसी वजह से मैं वीसी दे रहा हूँ क्विंटन डिकॉक को। चाहो तो आप लोग रोहित शर्मा को भी कर सकते हो, विलियमसन, मनीष पांडे भी कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। मेरी फाइनल टीम आपको Telegram Channel पे मिलेगी, तो Telegram Channel से ज़रूर जुड़ जाना। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या फिर फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगी। तो दोस्तों ये मेरी आ, सेम टीम है, बस मैंने एक चेंज किया, खलील अहमद को ड्रॉप करके मैंने फिर राशिद खान को ले लिया, बिकॉज यहाँ पे क्रेडिट का कुछ इश्यूज नहीं, अभी भी दो क्रेडिट्स बचे हुए तो कोई भी प्रॉब्लम है नहीं। अगेन पिच रिपोर्ट को देखेंगे और फिर हम लोग बॉलर्स को कम करके बैट्समैन को लेने की कोशिश करेंगे, बिकॉज ज़्यादा बॉलर्स हो चुके बॉलर और विकेट ज़्यादा यहाँ पे बॉलर्स को मिली नहीं है, तो ऑब्वियसली बॉलर्स को कम करके हम लोग बैट्समैन पे फोकस करने की कोशिश करेंगे। एक बार प्लेइंग इलेवन में चेंजेस देख लेंगे, क्योंकि होंगी SRH के प्लेइंग इलेवन में जरूर चेंजेस होंगे, मुंबई के भी प्लेइंग इलेवन में चेंजेस होंगे, तो उस हिसाब से हमारी टीम हम लोग बिल्कुल चेंज करके चलेंगे। कैप्टन वाइस कैप्टन मेरी वही माई इलेवन सर्कल पे भी सेम होने वाली, जो मैंने आपको ड्रीम इलेवन पे बता चुका हूँ, यही टीम आप लोग गेम्स पे भी बिल्कुल कॉपी पेस्ट कर सकते हो। फाइनल टीम के लिए Telegram Channel से जुड़ना बिल्कुल नहीं भूलना, बिकॉज ये मेरी फाइनल टीम नहीं है, ठीक है। अकॉर्डिंग टू चेंजेस हम लोग फाइनल टीम में भी चेंजेस करेंगे, तो फाइनल टीम आपको Telegram Channel पे मिलेगी। Telegram Channel की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या फिर फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगी। यार दोस्तों वीडियो को लाइक करोगे तो बहुत अच्छा लगेगा, तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल नहीं भूलना है। यूट्यूब चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है यार गाइस, सरप्राइज सब, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले, क्योंकि अगर आप लोग सब्सक्राइब करोगे तो मोटिवेशन मिलेगा, मेहनत जारी रहेगी और अच्छे से अच्छे रिजल्ट्स आपको मिलते रहेंगे। तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाओगे, ग्रैंड लीग वाला वीडियो भी जल्दी से आ जाएगा, उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। Thank you so much guys for watching.